नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको homeopathic practice करने के लिए बहुत ही जरूरी तीन पुस्तकों के बारे में बताऊंगा। ये जो तीन पुस्तकें दोस्तों, ये कोर्स की पुस्तकें नहीं है और जैसा कि सभी homeopathic डॉक्टर कहते हैं कि आपको एलन्स की की नोट या बोरिक की मटेरिया मेडिका पढ़ना चाहिए, ये वो भी नहीं है। हालांकि विलियम बोरिक की मटेरिया मेडिका और एलन्स की नोट पढ़ना बहुत जरूरी है, किंतु दोस्तों जब बात करते हैं प्रैक्टिकल नॉलेज की, तब आपको इन तीनों पुस्तकों के बारे में पता होना चाहिए। ये तीनों बुक्स आपको मंगवाना चाहिए, आपको पढ़ना चाहिए, ताकि आप शुरुआती स्तर पर जब प्रैक्टिस करते हैं तो आपको आसानी से पेशेंट को क्या मेडिसिन प्रिस्क्राइब करना है उसके बारे में पता चल सके और आप रिजल्ट प्राप्त कर सके। तो यदि आपने अभी-अभी अपना बीएचएमएस कंप्लीट किया है, आप अपनी प्रैक्टिस शुरू करना चाह रहे हैं, या आप बीएचएमएस के स्टूडेंट हैं, या दोस्तों आप homeopathy को एक शौक की तरह अध्ययन करते हैं, तब भी आपको इन तीनों पुस्तकों के बारे में नॉलेज होना चाहिए और इनके बारे में डीप अध्ययन करना चाहिए, तो आपको अपने मरीजों को ठीक करने में बहुत ज्यादा मदद मिलेगी। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम जिन तीन homeopathic books की बात करेंगे उसमें सबसे पहली पुस्तक है दोस्तों डॉक्टर धामा एंड धामा की homeopathy the complete handbook. दोस्तों जिस दूसरी पुस्तक की हम चर्चा करेंगे वो है dr. satyavrat siddhantalankar की रोग और उनकी homeopathic chikitsa. और तीसरे नंबर पर जो बुक है दोस्तों वो है बायोकेमिक कॉम्बिनेशन पर बनी हुई बुक dr. b.s. darbari की सब रोगों की अत्यंत आसान दवाएं। तो इन तीनों बुक्स के बारे में हम चर्चा करेंगे और जानेंगे कि इनके अंदर किस तरह से बीमारियों को कवर करके कुछ विशेष कॉम्बिनेशंस या होम्योपैथिक दवाएं दी गई है।
तो यहाँ पर हम सबसे पहली बुक के बारे में जान लेते हैं। यहाँ पर दोस्तों माफी चाहूंगा, मेरा कैमरा स्थिर नहीं रह पा रहा है, मैंने हाथ में रखा है, हो सकता है आपको कुछ असुविधा हो, पर आप प्लीज उसे एडजस्ट कर लीजिएगा। तो सबसे पहली बुक जो है यहाँ पर आप देखेंगे यह है homeopathy की द कंप्लीट हैंडबुक। ये डॉक्टर के पी एस धामा और मिसेस सुमन धामा की बुक है। और यहाँ पर आप देखेंगे तो आपको शुरुआत में ही, अ, इनका इंग्लिश और हिंदी दोनों वर्जन आते हैं। और यहाँ पर आप देखेंगे तो आपको शुरुआत में ही बहुत सारे, अ, बीमारियों के बारे में लिखा मिलेगा। जैसे फॉर इन एग्जाम्पल यहाँ पर देखेंगे abdominal pain, abortion, abscess and boils, इस प्रकार से यहाँ पर सभी चीजें दी हुई है, है ना। थोड़ा सा इंट्रो वगैरह देने के बाद इस बुक में इस प्रकार से आप देखेंगे तो, अ, ए बी सी डी के हिसाब से, अ, बीमारियों के नाम लिखे। जैसे यहाँ पर एक उदाहरण है एपेटाइट, एपेटाइट लॉस ऑफ, मतलब भूख की यदि कमी है तो कौन कौन सी मेडिसिन यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पे छोटे से सिम्टम्स और उनके आगे मेडिसिन लिखी है। इसमें सबसे अच्छी बात यह है कि प्रैक्टिकली जिस भी मेडिसिन को देने से अच्छे रिजल्ट मिलते हैं उसके आगे आपको एक छोटा सा स्टार मिलेगा। जैसे ये ब्रोंकाइटिस के लिए दिया है तो इसमें यदि बहुत ज्यादा रिजल्ट की बात करें तो यहाँ पर एक स्टार मिलेगा आपको। ये बताता है कि यदि हम ऐसे केसेस में एकोनाइट देते हैं थर्टी तो हमें बहुत अच्छे रिजल्ट मिलते हैं। तो इस प्रकार से बीमारियां और उनके कुछ लक्षणों के साथ homeopathic मेडिसिन इस बुक में दी हुई है और बहुत सारे होम्योपैथिक डॉक्टरों की ये फेवरेट बुक होती है। और तुरंत ही यदि आपको कोई मेडिसिन की, कोई बीमारी की मेडिसिन देखना है तो आप यहाँ पर देख सकते हैं। जैसे मान लीजिए मुझे थोड़ी देर के लिए हेयर की मेडिसिन देखना है तो यहाँ पर हेयर दिया है, अफेक्शन ऑफ, और यहाँ पर खास खास मेडिसिन दी हुई है जिसमें कुछ होम्योपैथिक मेडिसिन, कुछ बायोकेमिक मेडिसिन, इसी प्रकार से आपको सभी प्रकार की मेडिसिन इसमें मिलेगी। तो इस प्रकार से आप देख सकते हैं, बहुत ही अच्छे तरीके से इसमें समझाया हुआ। ये इंग्लिश है, आप चाहे तो इसका हिंदी वर्जन भी यूज कर सकते हैं, अपनी समझ के हिसाब से, अपनी आवश्यकता के हिसाब से आप ले सकते हैं। डॉक्टर धामा एंड धामा की ये बुक के नाम से मिलती है और बहुत ही अच्छी, बहुत ही प्रसिद्ध ये बुक है। बहुत शानदार इसके रिजल्ट मिलते हैं यदि आप इसको प्रैक्टिस में यूज करते हैं या प्रारंभिक स्तर पर नए नए आप होम्योपैथिक डॉक्टर बन के निकले, इसका यूज करेंगे तो आपको बहुत फायदा होगा। जैसे फेरिंजाइटिस के लिए यहाँ पर आप देंगे तो यहाँ पर आपको कुछ एग्जाम्पल मिलेंगे जिसमें आप ये यदि स्टार वाली मेडिसिन से यूज करते हो, काली बाइक्रोम, लैकेसिस, तो आपको और अच्छे रिजल्ट मिलते हैं। इस प्रकार से दोस्तों ये डॉक्टर धामा एंड धामा की बुक्स जिसमें बहुत ही अच्छे से ये सब समझाया हुआ है। आज की दूसरी बुक की हम बात करें दोस्तों तो दूसरी बुक है dr. satyavrat siddhantalankar की रोग और उनकी होम्योपैथिक चिकित्सा। तो यहाँ पर मैं माफी चाहूंगा, एक्चुअली मैं ये बहुत पुरानी बुक है और इसमें मैंने टेप वगैरह लगा करके कवर चढ़ाया हुआ था जिस समय मैं स्टडी करता था, परंतु मैं आपको साइड से बता देता हूँ और एक फोटो भी डाल दूंगा। तो यहाँ पर आप देखेंगे रोग और उनकी होम्योपैथिक चिकित्सा। चलिए अंदर से बता देता हूँ, आपको नाम दिख जाएगा। ये आप देखिए, रोग और उनकी होम्योपैथिक चिकित्सा, ये है dr. satyavrat siddhantalankar की। तो इस बुक को भी आप पढ़ सकते हैं, इसमें भी बहुत सारी बीमारियों के बारे में उनकी जो मुख्य होम्योपैथिक दवा उसके बारे में दिया, दिया हुआ है। तो यहाँ पर आप देखेंगे जैसे हम पहले पेज पर चले तो यहाँ पर भी एवार्शन के लिए, एब्सेस के लिए, एसिडिटी के लिए पर्टिकुलर पेज नंबर बताए हैं या जिस भी नंबर पर उनके केस के बारे में उन्होंने डिस्कस किया वो बताया हुआ, एडेनाइट्स आफ्टर पेन, इस तरह से ए से लेकर जेड तक सभी बीमारियों के बारे में डिटेल में बताया हुआ है। अब हम एक छोटा सा उदाहरण लेते हैं, जैसे हम जैसे यहाँ पर आ जाते हैं, रेंडमली हम कुछ भी सेलेक्ट कर लेते हैं, कुछ भी निकाल लेते हैं ताकि हम आपको समझा सके ना। तो ये जैसे कमर का दर्द ही ले लेते हैं, तो कमर के दर्द के बारे में इन्होंने हिंदी में काफी कुछ लिखा। ये मेरे पास हिंदी वाला संस्करण है, आप चाहें तो इसका इंग्लिश एडिशन भी ले सकते हैं। अब देखिए कमर के दर्द में जो जो मेडिसिन होती है, यहाँ पर लिखा है क्या कमर दर्द चलने फिरने से घटता है, तो इस प्रकार के लक्षण लेके आता है तो रस्टाक्स, या आप देखेंगे तो कैल्केरिया फ्लोर या अर्जेंटम नाइट्रिकम, ये सभी दवाएं इस प्रकार से दी हुई है। फिर दूसरी दी है कमर दर्द तो है, परंतु क्या कमर दर्द आराम से पड़े रहने पर घटता है और हरकत करने से बढ़ता है, उसकी जो दवाएं हैं वो दी हुई है। कमर दर्द कमर के किस हिस्से में है, उसकी जो दवाएं हैं वो दी हुई है। तो इस प्रकार से आप देखेंगे तो बहुत सारे काम की ये बुक्स है और इसमें आप एक बहुत ही सफल होम्योपैथिक चिकित्सक बन सकते हैं इन बुक को पढ़कर। जैसे कमर दर्द किस कारण से ये दिया हुआ है, या कमर दर्द में क्या-क्या विचित्र से संवेदन होते हैं, मतलब क्या-क्या सेंसेशन होते हैं, तो उसके लिए जो खास खास मेडिसिन है वो दी हुई है। तो इस प्रकार से आप देखेंगे कि बहुत सारी बीमारियों को कवर किया गया है और यदि अलग-अलग लक्षण आते हैं वो भी दिए हुए हैं। जैसे बार्बर्स ईच के लिए उस तरह के कटे हुए बाल, मतलब उस तरह से कटे बाल की जड़ों में खुजली होती है, तो क्या-क्या मेडिसिन यूज कर सकते हैं ये दी है। तो इसमें भी बहुत सारी बीमारियों को कवर किया हुआ है, रोग और उनकी होम्योपैथिक चिकित्सा।
दूसरे नंबर पर आपको ये बुक अवश्य अपने क्लिनिक में रखना चाहिए, या आप स्टूडेंट है तो अभी से पढ़ना शुरू कर देना चाहिए। और ये जो तीसरी बुक है ये भी दोस्तों बहुत काम की है, परंतु मेरे पास बहुत ही पुराना एडिशन है, जब मैं स्टडी करता था तब की ली हुई है। इसे भी आप ले लीजिए, नाम आपके सामने दिख रहा है, सब बीमारियों की अत्यंत आसान दवाएं, डॉक्टर बी एस दरबारी की है। और इसके बारे में मैं आपको बताऊं तो भोपाल में एक बी एच ई एल एक एरिया होता है, वहां पर जो बी एच ई एल से रिटायर्ड बड़े-बड़े अधिकारी होते हैं, कुछ लोग जो है वो अपनी स्वेच्छा से स्टडी करके homeopathy का अध्ययन करके homeopathic practice जो है धर्मार्थ सेवा के लिए करते हैं। तो मैं वहां पर बैठता था, कुछ समय तक मैं वहां पर बैठा तो वहीं से एक बहुत ही प्रसिद्ध डॉक्टर आते थे। उन्होंने बताया था कि आपको बायोकेमिक की डॉक्टर वी एस दरबारी की पुस्तक जरूर पढ़ना चाहिए और उसके दिए हुए नुस्खों को यूज करना चाहिए, बहुत अच्छे इसके रिजल्ट मिलते हैं। तो मैं तब से बहुत सारे इसके नुस्खों को यूज भी करता हूँ, कुछ अपने भी नुस्खे बनाए हुए, और जब भी मुझे कंफ्यूजन होता है तो मैं फिर से ये बुक खोल करके रेफरेंस के लिए इसका अध्ययन करके फिर से मरीजों को देता हूँ। जैसे फॉर एन एग्जाम्पल आप देखेंगे तो इसमें सभी बीमारियों के लिए अलग-अलग बायोकेमिक दवाओं से बने हुए नुस्खे बताए गए हैं। केवल बायोकेमिक दवाओं पर ये बुक जो है वो लिखी हुई है ना, डॉक्टर बी एस दरबारी की। फॉर एन एग्जाम्पल हम यहाँ पर लेते हैं कि यदि किसी को चक्कर आते हैं तो ये, ये सब दवाएं आपको मिलाना है। यदि गैस्ट्रिक अल्सर है तो आपको calcarea phos, calcarea fluor, kali phos, natrum mur, ये सब दवाएं जो है आपको मिलाना है। इस प्रकार से आपको जो भी बीमारी है उसके लिए आप यूज कर सकते हैं। इसमें बहुत सारी बीमारियों के लिए बहुत सारे जो है बायोकेमिक का कॉम्बिनेशन बनाने के यूज करने के लिए दिया है। जैसे एडेनाइड से नाक के अंदर गोश्त का बढ़ जाना तो calcarea fluor, calcarea phos, kali mur, ये सब मेडिसिन आपको मिलाना है। ये सारी चीजें इसमें दी हुई है और भी कुछ चीजें दी हुई है जिनके बहुत अच्छे रिजल्ट थे। कुछ अच्छी अच्छी चीजें भी आपको मिलेंगी। अभी मुझे याद नहीं है कि वो किस पेज पर है, वरना मैं उनका उदाहरण आपको अवश्य दिखाता। कुछ ऐसी चीजें जिसका एक आध कॉम्बिनेशन भी आप यूज करते हैं तो आपकी क्लिनिक पर उसका बहुत फर्क देखने को मिलता है। जैसे देखिए आप यहाँ पर एक सिंगल सी चीज लिखी है ना, मस्सों के लिए क्या लिखा, नेट्रम सल्फ थ्री एक्स दें। तो जनरली मस्से के लिए आप यूज करते हैं आपकी homeopathic medicine thuja causticum dulcamara जो भी आपको लगती है। यदि आप उसके साथ नेट्रम सल्फ थ्री एक्स देते हैं तो आपको और अच्छे रिजल्ट मिलते हैं। तो इस प्रकार से बायोकेमिक मेडिसिन के कॉम्बिनेशन पर यह बुक बनी हुई है डॉक्टर बी एस दरबारी की, सब बीमारियों के अत्यंत आसान दवा, इनको यूज करें। तो आज की तीन बुक इसके बारे में मैं एक बार फिर से आपको एक साथ बता देता हूँ। डॉक्टर धामा एंड धामा की ये जो है homeopathy the complete handbook, doctor Satyavrat Siddhantalankar की ये जो है रोग और उनकी homeopathic चिकित्सा, और डॉक्टर वी एस दरबारी की सब बीमारियों की अत्यंत आसान दवाएं। बुलवाइए और पढ़िए, आपको बहुत लाभ मिलेगा।
तो दोस्तों यदि आप भी अपनी homeopathic practice को मजबूत करना चाहते हैं और यदि अभी आप स्टूडेंट ही हैं तो आप इन तीनों बुक्स को जरूर मंगा लें। ये आपको किसी भी होम्योपैथिक मेडिकल स्टोर पर मिल जाएगी। इसमें से कुछ दवा, कुछ बुक्स जो है हो सकता है आपको ढूंढने में दिक्कत जाए, जैसे ये बायो कॉम्बिनेशन वाली सब रोगों की अत्यंत आसान दवा है डॉक्टर वी एस दरबारी की, क्योंकि ये बहुत पुरानी बुक है और जब मैं स्टूडेंट था उसी दौर में मैंने ये सब बुक्स खरीद ली थी और तभी से इनका अध्ययन कर रहा हूं। तो आप भी इन बुकों को ढूंढिए, इन्हें खरीदिए, गूगल पर भी ये मिल सकती है, और बताइए कि इन बुक में दी गई जानकारी आपको कैसी लगी। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।